हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको 2013 की एक रियल लाइफ स्टोरी पर बेस्ड Way Back Home ये मूवी एक्सप्लेन करने वाला हूँ। इस मूवी में एक मदर एक अलग कंट्री में अरेस्ट हो जाती है। इसने जो क्राइम किया होता है ये जाने अनजाने में इससे हो जाता है। अब ये फैमिली क्या करेंगे अब हम इस मूवी में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मूवी स्टार्ट होती है और यून हमें पेरिस एयरपोर्ट पर दिखती है। एयरपोर्ट की जो अथॉरिटी होती है इसको इस पर शक हो जाता है और ये यहाँ अरेस्ट हो जाती है। अब इसकी बैक स्टोरी हम देखेंगे। हमें हमारे दो मेन कैरेक्टर दिखते हैं, यून और जोंग। यून वाइफ है और जोंग उसका हस्बैंड है। ये दोनों एक कार रिपेयरिंग शॉप चलाते हैं। यून भी आज गाड़ी को साफ कर रही होती है तभी एक स्पाइडर उसे दिखता है। उसका हस्बैंड उसे बुलाता है तो स्पाइडर मर जाता है। आज उसके हस्बैंड के बहुत सारे फ्रेंड्स आने वाले होते हैं। ये कहती है कि मैंने आज स्पाइडर को मार दिया है, ये अपशगुन है, आज उन्हें आने से मना कर दो। हस्बैंड कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होता, मेरे जो फ्रेंड्स हैं ये मेरी फैमिली की तरह है, ये कभी भी आ जा सकते हैं, कोई हमें प्रॉब्लम नहीं आएगा। ये इनकी कन्वर्सेशन चल रही होती है तभी मुंदो आ जाता है। मुंदो वही फ्रेंड्स में से एक है जो इनसे मिलने आने वाला था। मुंदो बहुत दिनों से गायब था। वो कहाँ था, क्या कर रहा था, किसी को कुछ भी पता नहीं है। रात में जब ये डिनर कर रहे होते हैं तो और दो फ्रेंड आते हैं। इन फ्रेंड्स में से एक बिजनेसमैन होता है, एक कंप्यूटर की शॉप चलाता है और एक मुंदो होता है। ये एक दूसरे से अपना हाल चाल पूछते हैं। मुंदो को पूछने पर कि वो क्या करता है, एक स्टोरी मेकअप कर देता है। इसने सोना फाइंड किया है और पिछले तीन सालों से वो यही था। जो बिजनेसमैन फ्रेंड होता है उसे जब पूछा जाता है तो कहता है योन और जोंग इन दोनों ने मुझे बहुत हेल्प की है मेरे बिजनेस को लेकर, इन्हीं वजह से मैं स्टैंड हो चुका हूँ। और तीसरा जो फ्रेंड है कंप्यूटर सेंटर चलाता है। इस रात इन सब फ्रेंड की रीयूनियन हो जाती है। नेक्स्ट दिन जैसे एक फैमिली की मॉर्निंग रूटीन होती है वैसे इनकी रूटीन चलती है। यून अपनी बेटी की हेल्थ बनाती है और अब वो स्कूल जाने वाली होती है। जब जोंग और डॉटर ये दोनों घर से बाहर चले जाते हैं और यून अकेली होती है तभी बिजनेसमैन फ्रेंड वहाँ आता है। ये युंग से खाना मांगता है और कहता है कि बहुत दिन हो चुके हैं, मैं तुम्हारे हाथ का खाना ही नहीं खाया था, इसलिए मुझे याद आ गई और मैं आ गया। यून भी उससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछती। रात में पुलिस को इसी बिजनेसमैन फ्रेंड की बॉडी मिलती है। इसने सुसाइड कर ली होती है। इस पर बहुत ज़्यादा डेप्ट हो जाती है और ये सहन नहीं कर पाता। इसके बाद जोंग और यून को बैंक में बुलाया जाता है। बैंक वाले उसे कहते हैं कि तुम पर टू हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स का लोन है। एक्चुअल में जो बिजनेसमैन फ्रेंड था इसने लोन लिया था। एज अ गारंटी जोंग ने इसके लिए साइन की थी, पर जोंग ने सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स के लिए ये साइन दी थी। इसे पता ही नहीं था कि टू हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स है। अब ये दोनों बहुत ही ज़्यादा ट्रबल में आ जाते हैं। जिस हाउस में वो रहते थे इस हाउस को उन्हें सेल करना पड़ता है। अभी भी लोन बहुत है तो एक छोटे से घर में जाकर रेंट पे उन्हें रहना पड़ता है। इनकी फाइनेंशियल सिचुएशन बहुत ही ख़राब होती है तो इनके फ्रेंड मुंदो के पास वो आते हैं। इसने कहा था इसे गोल्ड माइन मिली है तो इसके पास पैसे होंगे, ऐसा होने लगता है। जब ये मुंदो के पास आता है तो मुंदो कहता है कि मैं तुम्हें बहुत सारे पैसे दे सकता हूँ, फोर थाउजेंड डॉलर सिर्फ तीन दिनों के काम के लिए ये वो उन्हें डील दे रहा होता है। ये काम जब उन्हें समझाता है तो ये होता है कि एयरपोर्ट पर जाना है और अपने लगेज में बहुत सारा सामान रखना है। उन्हें कहता है कि एक स्टोन से जो तुम्हें इंपोर्ट करके लाने हैं, बस तीन दिनों में तुम वापस आ जाओगे और चार हज़ार डॉलर्स तुम्हारे हो जाएंगे।
यून को ये बहुत ही सस्पिशियस लगता है। जोंग कहता है कि इस पर सोचकर मैं तुम्हें बताऊंगा। जब रात होती है तो मुंदो से जोंग बात कर रहा होता है। यून उसे कह रही होती है कि ये काम तुम्हें नहीं करना चाहिए, पर जोंग उसकी मानने नहीं वाला होता। बहुत ज़्यादा लोन उस पर होता है और ये कैसे पे करेगा, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है। जब ये बात कर रहे होते हैं तब जोंग को पता चलता है कि इस काम के लिए सिर्फ लेडीज़ लगने वाली है। जोंग ये काम नहीं कर सकता तो ये बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हो जाता है। अब जिस नए घर में वो पहुंच चुके हैं तो इसकी जो लैंडलॉर्ड है ये उन्हें अब डांट रही होती है। बहुत दिनों से इन्होंने रेंट भी नहीं दिया होता। अब दो तीन दिन गुजर जाते हैं, जोंग घर पर ही नहीं आता। कंटिन्यूसली वो काम कर रहा होता है, यानी कि बहुत सारे पैसे वो ला सके। डॉक्टर यून से पूछती है कि फादर कहाँ है, पर इसके पास ज़्यादा कुछ आंसर्स नहीं होते। अब यून को महसूस होता है कितनी बड़ी प्रॉब्लम उन्हें आ चुकी है। फिर वो मुंदो को कॉल लगाती है। वो कहती है कि इस काम के लिए मैं रेडी हूँ। अपने बेटी को वो बाजार में लेकर जाती है। घर आते वक्त एक टॉय के शॉप में डॉटर रुकती है। इसे एक बड़ी सी डॉल चाहिए होती है, पर यून के पास इतने पैसे नहीं होते तो एक छोटी सी डॉल उसे ले लेती है। डॉटर को कोल्ड लग रहा होता है तो अपने कंधे पर यून उसे बिठा लेती है। उसे कहती है कि थोड़े दिन तक मैं यहाँ से बाहर जाने वाली हूँ, तुम्हें अच्छे से रहना है। सब इंस्ट्रक्शन उसे देकर वो चली जाती है। जोंग जब घर पर आता है उसे फ्रिज के ऊपर नोट मिलती है कि वो थोड़े दिनों के लिए बाहर जा रही हूँ। यून ने अपनी डॉटर को उसके एंड के यहाँ छोड़ा हुआ होता है। मूवी के फर्स्ट में हमने देखा था कि यून एयरपोर्ट पर पकड़ी जा चुकी है। अब यही वो सीन है और उसका लगेज पकड़ा जाता है। जब ये चेक किया जाता है तो इसमें बहुत सारी कोकेन होती है। 150 मिलियन यूरोस की ये कोकेन होती है। मुंदो ने उसे बताया था कि अगर वो पकड़ी गई तो कस्टम वालों को पैसे दे देना, पर ये यहाँ काम नहीं करता। ये उसने झूठ बोला था। उसे अब जेल में डाल दिया जाता है। मुंदो की जो गर्लफ्रेंड होती है ये भी पकड़ी जाती है, इसे भी जेल में डाल दिया जाता है। अब जोंग को इस सब इंसिडेंट के बारे में पता चल चुका है। ये पुलिस के पास आता है। उन्हें कहता है कि उसे पता ही नहीं था, उसे लगा था कि ये स्टोन से, अगर उसे पता होता कि ये कोकेन है तो ये कभी भी नहीं करती। पुलिस कहती है कि हमें सिर्फ मुंदो को पकड़ना है, अगर वो पकड़ा गया और उसने टेस्टिमोनी दे दी तुम्हारी वाइफ फ्री हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। जाते जाते वो जोंग को अपनी पी करने के लिए बोलते हैं। इस पर भी पुलिस को शक होता है। यह भी अपनी वाइफ को ये काम करवा सकता है, इसलिए इसको भी पी सैंपल और हेयर सैंपल देना पड़ता है। डॉटर अपनी मदर उसे देख नहीं रही तो उसे बहुत ही परेशान करती है। जोंग उस पर चिढ़ जाता है, उसे बहुत बुरा लगता है। मुंदो की जी गर्लफ्रेंड जो पकड़ी जा चुकी होती है वो एज अ सस्पिशंस पकड़ी जा चुकी होती है। इसके पास कोकेन नहीं होता तो उसे छोड़ दिया जाता है। कोरियन एम्बेसी से आई हुई एक लेडी वहाँ होती है। यून उससे पूछती है कि ये क्या हो रहा है। उसे अपने हस्बैंड को कॉल करना है, ये भी उसे बताती है। ये बहुत ही स्ट्रिक्ट होती है और कहती है कि मैं फ्रेंच एम्बेसी के लिए काम करती हूँ, तुम जब प्रिजन में पहुंच जाओगे तब लेटर लिखना। जोंग पुलिस के पास आया हुआ होता है और कोरियन एम्बेसी को ये सब इन्फॉर्म किया जाता है। पुलिस ऑफिसर उसे कहता है थोड़े दिनों बाद तुम एम्बेसी को कॉल करना, ये जो सब मैटर है इसे वो देख लेंगे। अब हमें कोरियन एम्बेसी का ऑफिस दिखाया जाता है। यहाँ पे ये जो सब मैटर हुआ है एक बॉस को एक एम्प्लॉय समझा रहा होता है।
बॉस उसे कहता है कि ये जो सब हुआ है ये हमारे लिए डिसग्रेस है, इस पर वो ज़्यादा ध्यान नहीं देने वाले होते। ये जो एम्प्लॉय होता है इसका नाम देयुन होता है। अब हमें दिखता है कि देयुन पेरिस में आ चुका है और यून से वो मिलता है। उसे कुछ पेपर साइन करने के लिए बोलता है, टूथब्रश वगैरह कुछ सामान उसे देकर जाता है। यून कहती है कि मुझे मेरे हस्बैंड से बात करनी है। देयुन कहता है कि फ्रेंच लॉ बहुत ही कड़क है, तुम अपने हस्बैंड से बात नहीं कर पाओगे, जब तुम प्रिजन में जाओगे तभी तुम लेटर लिख पाओगे। ये बहुत ही गिड़गिड़ा रही होती है तो प्रिजन गार्ड को इस पर दया आ जाती है। इसे कॉल करने के लिए वो परमिशन दे देता है। जब ये कॉल लगाती है तो जोंग बिजी होता है। जो कर्जा उसने लिया होता है ये उसे चुकता करना पड़ रहा है, तो इसके कॉल्स उसे आने लग जाते हैं। लास्ट चांस में यून का कॉल लग जाता है। वो जोंग से पूछती है कि इतना टाइम क्यों लगा दिया। जोंग कहता है कि ऐसे तुम कैसे चली गई थी, क्या हुआ था, ये सब उसे पूछता है। यून को अपनी डॉटर से बात करना होता है। इनकी बेटी कार में होती है और ये रास्ते के एक साइड पर होता है। ये भागते भागते वहां जाता है पर यून का टाइम खत्म हो जाता है। वो अपनी डॉटर से बात नहीं कर पाती है। नेक्स्ट दिन मुंदो की गर्लफ्रेंड कोरिया में आ जाती है। वो पुलिस स्टेशन में होती है तो जोंग भी वहाँ आता है। उसे पूछता है कि तुम कैसे आ गए और कैसे यून वहाँ है। वो बहुत ही उस पर चिढ़ गया होता है। पुलिस ऑफिसर कहता है कि इन्वेस्टिगेशन चल रही है, तुम इसमें ज़्यादा इंटरफेयर मत करो। यून ज़्यादा ही आवाज़ उठाता है तो वो कहता है कि तुमने एक गुनहगार से शादी की थी, इसमें हमारा कोई दोष नहीं है, तुम किसी को भी ब्लेम नहीं कर सकते। उसे वहाँ से जाने के लिए बोलता है। तो मुंदो की गर्लफ्रेंड भी आती है। मुंदो की गर्लफ्रेंड उससे कहती है ताइवान नाम का एक आदमी था, ये मुंदो का बहुत अच्छा फ्रेंड था, अगर तुम उसे ढूंढ लो मुंदो को भी तुम ढूंढ सकते हो। अब थोड़े दिन हो जाते हैं तो जोंग कोरियन एम्बेसी को कॉल लगाता है। यहाँ पे देयोन उससे बात कर रहा होता है। देयोंग इसे कहता है कि ये जो क्राइम हुआ है इसकी हियरिंग होने में चार मंथ लगेंगे। योंग उसे पूछता है कि तब तक के लिए मैं क्या कर सकता हूँ। देयोंग उसे कहता है कि अच्छा सा एक लॉयर ढूंढ लो, इसके लिए भी बहुत सारे पैसे अब योंग को लगेंगे। देयोंग अपने ऑफिसर के पास जाता है। वो कहता है कि अगर हमने पिटीशन साइन की, अगर आपने फ्रांस के एम्बेसी से डायरेक्टली बात की तो हम ये जो पीरियड है यानी कि फोर मंथ ये घटा सकते हैं, डायरेक्टली हम ट्रायल में जा सकते हैं, बहुत ज़्यादा फ़ायदा इससे हो सकता है। ये जो ऑफिसर है इसको इसमें इन्वॉल्व नहीं होना, इसलिए इसको ये मना कर देता है। योंग जब घर पर आता है तो उसका पूरा सामान रास्ते पर होता है, ये रेंट पे नहीं कर पा रहा, इसी वजह से ये होता है। हमें दिखता है कि यून उसे लेटर लिख रही है। इसमें उससे पूछती है अब तो बहुत ज़्यादा ठंडी होगी। उसकी डॉटर का ख्याल रखने के लिए उसे बोलता है। उसे कोल्ड हुआ है या नहीं ये उससे पूछती है। इसे कहती है कि कंफर्टेबल है, इसके लिए वरी करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। यून प्रिजन में होती है तब एक गार्ड आती है, उसे कहती है कि तुम्हारा ट्रांसफ़र हो रहा है। यून को इसकी भाषा समझ में नहीं आती पर यहाँ से उसे जाना है ये उसे पता होता है। उनसे पूछती है क्या मैं कोरिया जा रही हूँ, कोरिया के प्रिजन में रहूँगी, पर ये वहाँ नहीं जा रही होती। इसे फ्लाइट से ले जाया जाता है और एक आइलैंड में एक जेल होती है, वहाँ उसे ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। ये जेल बहुत ही स्ट्रिक्ट होती है। यहाँ की गार्ड्स जो होती है ये बहुत ही जालिम होती है। यून को इनकी भाषा समझ में नहीं आती तो कम्युनिकेशन का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम इसे होता है। जब रात होती है तो उसके पास गार्ड्स आती है, इसे कुछ गोलियां देती है, इसे लेनी होती है पर ये ले नहीं रही होती है।
इसे फिर ये मारते हैं और ज़बरदस्ती ये उसे लेनी पड़ती है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है ये जो योंग है ये मुंदो के ऑफिस में आ चुका है। अगर वो मुंदो को ढूंढ लेगा तो यून की सज़ा कम हो सकती है, उसे सज़ा भी नहीं हो सकती। ऑफिस में जब वो आता है तब और कुछ गुंडे वहाँ आए हुए होते हैं। इन्हें लगता है कि मुंदो का फ्रेंड है तो इसे बहुत मारते हैं। योंग को फिर वो अपने बॉस के पास लेकर आते हैं। जो सब सिचुएशन हुई है ये योंग उन्हें समझाता है। बॉस को बहुत ही बुरा लगता है कि ये भी उनके जैसा ही है। ये जो गैंगस्टर बॉस है इसके भी पैसे लेकर मुंदो भाग चुका था। जोंग उसे कहता है कि मुंदो को तुम्हें भी ढूंढना है और मुझे भी ढूंढना है, हम दोनों एक साथ काम कर सकते हैं। पर यह गैंगस्टर उसकी इंसल्ट कर कर उसे घर भेज देता है। जोंग पर बहुत सारा लोन अभी है तो उसे बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है। उसके डॉटर का ख्याल अच्छे से नहीं रख पाएगा तो डॉटर की जो एंड होती है वह छोड़कर उसे चला जाता है। यून को जेल में बहुत ही तकलीफ होती है। ये जो खाना खा रही होती है ये दूसरी इनमेट्स इसका खाना सब छीन लेती है। रात में फ्लोर पर जो बेड क्रम्स पड़े हुए होते हैं ये खाकर वो सो जाती है। जो मुंदो के ऑफिस में गया था, बहुत सारी रिसिप्ट वहाँ से उसने लाई है। एक एक रिसिप्ट को वो कॉल करता है, उसे कुछ ना कुछ तो एविडेंस चाहिए होता है, उसे कुछ ना कुछ तो पता चाहिए होता है कि मुंदो कहाँ है। ये बहुत सारी जगह कॉल लगाता है और तैवांग और मुंदो इन दोनों का पता ढूंढता है। एक वॉच की शॉप में एक कॉल लगती है। मुंदो जहाँ है ये इन्हें पता है। जोंग फिर इस शॉप में जाता है। शॉप में जाने के बाद मुंदो के नाम की जो घड़ियाँ होती है ये उसे दिखाई जाती है। इस शॉप के पीछे मुंदो का सब ऑपरेशन चलता है और मुंदो को मिलने का ये कीवर्ड होता है। जोंग को इन वॉचेस में से एक वॉच चूज करना पड़ेगा और जो दुकानदार है इसे पता चल जाएगा कि क्या काम मुंदो के पास इसका है। जोंग को ये समझ में नहीं आता तो वहाँ से चला जाता है। पुलिस इस पर बिलीव नहीं करती। जो इंस्पेक्टर होता है वो कहता है कि ये सब तुम कहानियाँ बना रहे हो, इससे अंडरग्राउंड ऑपरेशंस वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं होता। अपने कलीग को ये सब बताता है और ये दोनों हंसते हैं। बातों बातों में तैवांग का नाम भी जोंग ने बताया होता है। ये पुलिस ऑफिसर अपने कलीग को ये बताता है। कलीग को क्लिक होता है, वो कहता है कि ये मोस्ट वांटेड है, इनकी लिस्ट पर तैवांग होता है। जब जोंग इस शॉप के बाहर होता है तो तैवांग उसे देखता है। ये इसके पास से ही जाता है, इसके पीछे भागता है, पर ये कुछ ढूंढ नहीं पाता। नेक्स्ट सीन में यून की जेल हमें दिखाई गई है। इस जेल में एक अमेरिकन होती है। ये यून की सेलमेट होती है। जो दूसरे कैदी होते हैं इससे इसकी ज़्यादा कुछ जमती नहीं। इन दोनों में बहुत बड़ी लड़ाई हो जाती है। इसमें यून को भी बहुत मारते हैं। यह जो अमेरिकन है फिर अपने सेल में रो रही होती है। ये अमेरिकन जब मार खा रही थी तो उसका एक किचन नीचे गिर गया था। इसमें ये अमेरिकन और उसकी मदर का फोटो था। यून फिर ये किचन उसे देती है। उसे कहती है कि मैं भी मदर हूँ, मुझे पता है कि तुम कैसे महसूस कर रही हो, पर तुम्हें रोना नहीं है। अगर तुम्हारी मदर को पता चला कि तुम रो रही हो तो उसे बहुत ही बुरा लगेगा। यह अमेरिकन फिर इसे हग करती है और यहाँ रोने लग जाती है। ये अच्छी बेस्ट फ्रेंड अब यहाँ से हो जाती है। जोंग जो होता है तैवांग के साथ जो इंसिडेंट हुआ है ये सब वो गैंगस्टर को बता देता है। गैंगस्टर बहुत ही रिसोर्सफुल होता है, उसे पता होता है कि कैसे इसका पता निकालना है। अपने आदमियों को वो काम पर।